दस लक्षण महापर्व की आराधना संपूर्ण देश में जैन समाज के द्वारा चल रही है। विश्व शांति की कामना से, सभी प्राणियों के कल्याण की भावना से, स्वयं अपने और अपने परिवारों की कल्याण की भावना से गृहस्थ श्रावक जन इन दिनों बड़े भक्ति भावों से पवित्रता और शुद्धता के साथ मंदिरों में धर्म की आराधना कर रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं। मार्दव धर्म यही संदेश देता है कि हमें अपने सिद्धांतों की रक्षा में, स्वाभिमान की रक्षा में कड़क और कठोर होना चाहिए, लेकिन व्यवहारिक जीवन में दूसरों के लिए लचीलापन, नरमाई होनी चाहिए। बड़े बड़े वृक्ष तीव्र आंधी की चपेट में उखड़ जाते हैं, गिर जाते हैं और झुकने का स्वभाव रखने वाला सामान्य सा पौधा उस विनम्रता के कारण आंधी को झेल लेता है और अपने स्थान पर ज्यों का त्यों बना रहता है। अहंकार एक कसाय का भाव है, मान प्रतिष्ठा एक कसाय का भाव है और यह कसाय का भाव जब हमारे अंदर आविर्भूत होता है तो यह कभी भाषा में दिखाई देता है, कभी व्यवहार में दिखाई देता है और मानी व्यक्ति जब तक किसी को अपमानित ना करे उसके मान की पूर्ति नहीं हो पाती। मान की खुराक दूसरे को अपमानित करने में ही है। बंधुओं, आज का मार्दव धर्म मान कसाय को कृश करने का, मान कसाय को घटाने का, मान कसाय को जीतने का नाम है।
जिन डालियों में फल फूल लगे रहते हैं वो डालियां झुकती रहती हैं, और जिन डालियों में फल फूल नहीं होते वो डालियां अकड़ में खड़ी रहती हैं, झुकती नहीं हैं। ठीक इसी तरह जिस व्यक्ति के जीवन में गुण आ चुके हैं, सद्गुण आ चुके हैं, तो वह व्यक्ति सद्गुणों के भार से नम्र होता है। दुर्गुणी अवगुणी की बात क्या करनी। ज्ञान का सार विनम्रता है, धर्म का सार विनम्रता है और जीवन का सार भी विनम्रता है। कभी हम ज्ञान का मद करते हैं, कभी पूजा प्रतिष्ठा का, कभी अपने बल का, कभी अपने रूप रंग का, कभी परिवार का, कुल का, जाति का, अपने समुदाय का, कुछ भी निमित्त बना के, कुछ भी कारण बना करके हम अहंकार करते हैं, जो अहंकार हमारे पतन का कारण बनता है। एक बात और है, कल के दिन आपने जो क्रोध की बात सुनी थी, वह क्रोध क्यों आता है? हमारे अंदर के मान पर यदि चोट लगती है तो क्रोध आ जाता है। इसलिए मान को पहले पकड़ना है, मान को पहले कृश करना है। एक राजा ने बगीचा तैयार किया। राजा ने स्वयं पौधे लगाए। राजा प्रतिदिन देखभाल करता था। पौधे बड़े हुए, उन पर कलियां आईं, फूल खिले, महक बगीचे के बाहर तक गई, पूरा राज्य सुगंधित हो गया। कारण क्या था? राजा ने बड़ी मेहनत की, बड़ी लगन से काम किया, अपने हाथों से पानी डाला, खाद डाला, साफ सफाई की, मेहनत की, देखभाल की। उसका परिणाम भी राजा को मिला। राजा बहुत खुश था, बहुत खुश था।
क्यों? क्योंकि राजा ने अपनी कल्पना के मुताबिक बगीचा तैयार किया। बगीचे में फूल खिले थे। सत्य के पौधे में, दया के पौधे में, न्याय नीति के पौधों में उन सब के फूल लगे हुए थे। राजा की बाह बाही हुई, पूरे राज्य में राजा का नाम हुआ और अपनी प्रशंसा सुनकर के राजा फूल करके कुप्पा हो गया। क्या कहते हैं आप लोग? कुप्पा। फूल करके कुप्पा हो गया। गुब्बारा समझते ना, थोड़ा फूंको, हवा भरो तो गुब्बारा फूल जाता है। राजा फूल करके कुप्पा हो गया प्रशंसा में। काम उसने अच्छा किया था, लेकिन जब अच्छे काम की भी प्रशंसा मिली तो उसमें उसके अपने, उसको अपने भावों को संभालना था, नहीं संभाल पाया और वहां पर वो फिसल गया, अहंकार में आ गया, फूल करके कुप्पा हो गया। धीरे धीरे उस बगीचे में एक छोटा सा पौधा और आया। पौधा थोड़ा बड़ा हुआ। राजा के ख्याल में आ गया कि ये पौधा आया, पर राजा ने उसकी अनदेखी कर दी, उस पर ध्यान ही नहीं दिया। राजा पहले सफाई करता था, लेकिन अहंकार में आ गया तो काम करना बंद कर दिया और वो पौधा तेजी से बढ़ा। उसमें भी कलियां लगी, फूल लगे। देखने में फूल बहुत सुंदर थे, लेकिन एक समस्या खड़ी हो गई। उन सुंदर सुंदर फूलों से दुर्गंध आ रही थी। सब जन परेशान, कारण क्या होगा, क्या है ये? और धीरे धीरे करके उस पौधे के फूलों ने सुगंधित फूलों की सुगंध को मिट्टी में मिला दिया, बर्बाद कर दिया। लोग उस तरफ जाना बंद कर दिए, वो गंध सहन नहीं होती थी। पहले आवागमन बहुत होता था, अब कोई जाता नहीं। राजा बड़ा परेशान हुआ, सभी से पूछा लेकिन कोई कुछ नहीं बता सका। एक दिन उस नगर में संत आए। राजा ने जाकर के अपनी समस्या रखी और पूछा, खुशबूदार इस बगीचे में ऐसा क्या हो गया कि दुर्गंध के फूल आ गए? संत ने सारी बात सुनी, समझी, बगीचे को देखा और देख करके कहा, राजन, ये जो पौधा है ये सामान्य पौधा नहीं है।
ये बिना लगाए लग जाता है। अच्छा, ये किसका पौधा है? ये अहंकार का पौधा है जिसे लगाना नहीं पड़ता है, ये स्वयंमेव उग आता है और बड़ी तेजी के साथ बढ़ता है। और जब इसमें फूल लगते हैं तो सुनहरे तो दिखाई देते हैं, लेकिन उनमें सुगंध नहीं रहती, बल्कि दुर्गंध उनसे आती है। राजा को बात समझ में आ गई कि मेरे अहंकार का परिणाम है कि मेहनत से अर्जित सुगंधित बगीचे को जो तैयार किया था, अहंकार के पौधों ने, दुर्गंध के फूलों ने बर्बाद कर दिया। बंधुओं, ऐसे अहंकार के भाव ढेर सारे सुबह से शाम तक आते रहते हैं और उसी का परिणाम है कि हम अपने सद्गुणों को बर्बाद करते जाते हैं। मानी किसी की सुनता नहीं है, किसी को महत्व नहीं देता। परिणाम क्या निकलता? विनम्रता की मूर्ति मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जंगलों में रह कर के भी निश्चिंत और आनंदित रहे। सोने की लंका में रहने वाला अहंकारी रावण महल के अंदर भी निश्चिंत नहीं रहा और विनम्रता की पत्तों की कुटिया आज भी सबके हृदय में बसी हुई है, किंतु अहंकार की सोने की लंका धू धू करके जल गई। इसीलिए आचार्यों ने कहा है, पूज्य पुरुषों के प्रति, गुणवानों के प्रति, प्रभु परमात्मा के प्रति, संत साधकों के प्रति, ग्रंथ के प्रति, ज्ञान के प्रति हमारे मन में आदर भाव, विनय भाव आना चाहिए। धर्म की भावना से ये विनय भाव कल्याण को कराता है, परमार्थ को साधता है। अहंकार की वृत्तियों को लेकर के आचार्यों ने कहा, एक अहंकार सामान्य होता है, जैसे कोमल बेल लता होती है, जरा सा भी मोड़ मुड़ जाती है। ये बेल लता सामान्य है, उसमें कड़कपना है लेकिन सामान्य है। उससे भी कड़कपना लकड़ी में आ जाता है, उससे भी कड़कपना हड्डी में आ जाता है, उससे भी ज़्यादा कड़कपना पाषाण पत्थर में आ जाता है। पाषाण पत्थर का कड़कपना मान ऐसा है कि पत्थर पिघलने वाला नहीं।
हाँ, पत्थर का कड़कपना, पत्थर का कड़कपना, अनंतानुबंधी कसाय संबंधी कड़कपना, ओ मिट जाएंगे तो मिट जाएंगे, लेकिन झुकने वाले नहीं हैं। आन बान सम्मान रक्षा के रूप में हो तो बात अलग है, लेकिन अहंकार में आकर के वो अज्ञानता है। पत्थर पाषाण रेखा के समान, पत्थर के समान। फिर हड्डी, हड्डी मजबूत होती है, लेकिन जरा प्रहार करो तो चटक जाती, टूटती है। मजबूती उससे भी कम लकड़ी में होती, लकड़ी जल्दी टूट जाती, कट जाती, और लता जरा सा झटका दिया अलग हो जाती है। अनंतानुबंधी पाषाण के समान, अप्रत्याख्यान हड्डी के समान, प्रत्याख्यान लकड़ी के समान, और संजुलन मान जो है वह बेल लता जो बढ़ती जाती बढ़ती जाती उसके समान होती है। इस तरह आज आप सब मार्दव धर्म की पूजा किए हैं, व्रत उपवास आपके चल रहे हैं, साधना आराधना चल रही है। मार्दव धर्म पर एक छोटी सी कविता सुना करके आपको थोड़ा आगे बढ़ा रहा हूँ। किसी कवि ने लिखा, अकड़ता क्यों रे अभिमानी, अकड़ता क्यों रे अभिमानी, इस दुनिया में बड़ों बड़ों का उतर गया पानी। इस दुनिया में बड़ों बड़ों का उतर गया पानी, अकड़ता क्यों रे अभिमानी। जब अपना मन जीत न पाया, जब अपना मन जीत न पाया, ऊंचा आसन वृथा बनाया। जब अपना मन जीत न पाया, ऊंचा आसन वृथा बनाया, हिल मिल कर रह न सका, हिल मिल कर रह सका न जग में, हिल मिल कर रह सका न जग में, हुई परेशानी, अकड़ता क्यों रे अभिमानी। अपनी ही तारीफ न कर तू, अपनी ही तारीफ न कर तू, बेशर्मी का राग न भर तू, अपने मुंह से अपनी महिमा जग ने कब जानी, अकड़ता क्यों रे अभिमानी। एक घड़ी की है सब छाया, एक घड़ी चौबीस मिनट, एक घड़ी की है सब छाया, जग की सब क्षण भंगुर माया, सबको मिट्टी में मिलना है, भूल ना अज्ञानी, अकड़ता क्यों रे अभिमानी। भजनों में कहा जाता है, मिट्टी का तू तेरे सामान सोने के सब सामान हैं तेरे, मिट्टी का है तू, सोने के सब सामान हैं तेरे, लेकिन सब यूं ही चले जाते हैं। अंत में एक छोटा सा संदर्भ, भारतीय इतिहास में तैमूर लंग नाम का एक राजा हुआ है। वो पैर से लंगड़ा करके चलता था, इसलिए उसका नाम तैमूर के साथ लंग लंगड़ा होने से लंग जुड़ गया, तैमूर लंग। एक बार ऐसा हुआ, सम्राट तैमूर लंग के दरबार में एक गाने वाला गवैया आया। राजा शौकीन होते हैं, गाने सुनते हैं, दरबार लगता है, तो गवैया आया। वो आंखों से अंधा था, उसको दिखता नहीं था, लेकिन राजा का नाम सुनकर के दरबार में अपनी कला प्रस्तुत करने के लिए आया। उसने अनेक तरह के गीत संगीत के माध्यम से गाने सुनाए, भजन सुनाए। राजा बहुत खुश हुआ, प्रभावित हुआ, आनंद आया। पर जैसे ही गायक गवैये के भजन बंद हुए, गाने बंद हुए, तो राजा ने पूछा, रे गवैया तूने बहुत अच्छा गाया, लेकिन ये तो बता तेरा नाम क्या है? तो उसने कहा, जहाँ पनाह दौलत मेरा नाम है। दौलत नाम है? तैमूर लंग ने व्यंग किया, उस पर चोट की। क्या चोट की? ओहो, दौलत भी अंधी होती है क्या? दौलत भी अंधी होती है क्या? अरे तेरा नाम दौलत है तो दौलत भी अंधी होती है क्या? तो गवैये ने उत्तर दिया, गवैया समझ गया राजा का भाव, तो उसने उत्तर दिया कि दौलत अंधी ना होती तो राजन लंगड़े के पास क्यों आती? दौलत अंधी ना होती तो लंगड़े के पास क्यों आती? क्योंकि राजा लंगड़ा था। तो दौलत अंधी थी तभी तो लंगड़े के पास आई है। मैं दौलत तो नाम का दौलत हूं, तेरे पास जो दौलत आई है वो अंधी थी तभी तो तुझ लंगड़े के पास आई। राजा अवाक रह गया। ऐसे संदर्भ बनते हैं। आप सभी का धर्म ध्यान हो, मार्दव धर्म आपके जीवन में आए, इसी शुभ भावना से विराम देता हूँ।